कोटीटी पर दा फैमिली मैन हो या फिर आश्रम बड़े पर फिलहाल कश्मीर फैल्स दर्शन कुमार इस ओल ओवर तो मुझे मौका मिला है उनसे बात करने का और जानने का कि उनका ये जो खुबसूरत सा सफर इन फैक्ट मैरीकॉम की वक्त ही उन्होंने साबित कर दिया कि व के पर पर आपका इंडिया TV पर थैंक यू और थैंक यू त्हूं मतलब कश्मीर फैल्स तेंके बाद खास तवर पर दर्शन मैं यह पूछना चाहूंगे की काश्मीर फैल्स अपके लए क्या कुछ कर गया जिसका हर अक्टर सपना देखता है इस मोमंट के लिए कि उसे युआ आपकार मिले, ओडियंस उस चेरेक्टर के साथ रिलेट कर सके, वो अब हो रहा है। मैंने पहली बार देखा आए कि … की ओडिन्स इस फिल्म को नाही सिर्फ लाइक करें बलकिस को पर्मोट भी करे हे लोगों से रिकुस्ट करें कि इस फिल्म को देखें और मेरे कारेक्टड के साथ रिलेड कर फारी है अगर आफ फिल्म देखें तो जहाँ जहाँ कृष्णा असमंजस में है यह कृष्णा की जर्णी है यह कहानी कृष्णा की है उनके माता-पिता की है और जिस तरीके से आपने जो वो मोनोलोग बोला है मतलब you know you get your close फिल्म पिल्स thank you so much actually जब मुझे इस स्क्रिप्ट मिली थी तो सबसे पहले मैंने वो जब वो पढ़ा था 13 पेज का वो मोनोलोग है 13 पेज का उसमें सिर्फ दो चार जो काउंटर क्वेश्चिन आते हैं वो हैं तो मैं बहुत excited था as an actor और बहुत nervous भी था क्योंकि अगर आप गौर करें कि फिल्म में कुछ भी जब ज़्यादा लंबा डायलोग हो जाते हैं तो लोग अपने फोन पर लग जाते हैं या उनको लगता है कि फिल्म ड्रैग हो रही है तो मैं थोड़ा सा nervous था कि इसको किस तरीके से करूँ कि ये लोग जो हमारे देश की महान सब्भेता है उसको जान सके क्योंकि बहुत खूबसूरत लिखा हुआ है वो पहली बार चीज़े सामने आती हैं कि हमारे कश्मीर हमें क्या-क्या हुआ और कितने महान लोग रहे और वो हमारा कश्मीर है तो वो लोगों के दिलों तक पहुँचना बहुत जरूरी था कि मैं किस सरे से कनवे करूँ तो मैंने विवेक जी से बात की थी और मैंने का सर मैं इसमें काम कर रहा हूँ और मैं कोशिश करूँगा अपना बैस देने की तो ये उनकी बड़कपन है कि उन्होंने कहा कि आप चिंता मत करो इसको हम दो दिन में शूट करेंगे मैं इसके लिए दो दिन रखे हुए है कि हमारा हीरो तनी बड़ी बात बोल रहा है क्लाइमेक्स में आकर तो आप इसके चंक बना लीजी तो कि 13 पेज का सीन है तो बहुत लंबा होगा और मैं इसको अच्छे से शूट करूँगा तो मैंन तो फिर हमारे पास टाइम तो ही उसको मैंने थाउजन तरीकी से सूचा कि मैं इसको इस तरीके से करूँ कैसे करूँ क्या प्रॉप्स लेकर आँ या क्या रखों फिर मुझे जब तक वो शूट का टाइम आया लास्ट मोमेंट पे मुझे लगा कि नहीं कृशना पंडित इ नहीं से बोलना चाहिए और मैंने वो वन टेक में किया और वो सिर्फ वन टेकी रख गया तो इसमें से दस मिनट काट दिया गया थैंगा या आपके सामने है वैसे पच्छीस मिनट का था क्यों की लेंथ बहुत लंबी हो गई थी तो अधसमने पढ़ा और सर अभी कह रह है कि वो चाहते हैं कि वो भी लोगों के सामने आए तो शायद वो उसको एड करेंगे दुबारा और उसके रावा जो आपने देखा तो वो सब जो बैक शॉट्स हैं वो मेरे उनके लोगों के रियक्शन लिए गए मेरे पीछे से वरना सिर्फ वो एक ही टेक है क्या बात है और सही बात है वो टेक तब ही लिया सकता है जब आप उसे पील करते हैं क्यूंकि वो रठ करके तो इंसान कर नहीं सकते हैं यह तो पील अवर देर महा इसमें यह एड करना चाहूँगा कि जब मैं वो पढ़ रहा था इतिहास के बारे में तो मुझे लगा कि जब तक मैं as an actor कंवेंस्ट नहीं होगा कि जो मैं बोल रहा हूं वो सच है तब तक audience भी नहीं हो पाएगी तो जो जो एक line मैंने बोली है जैसे मैंने सुना ललेशवरी के वाग को तो मैंने rarely में जितने भी tracks थे उनके उनको सुना और जाना और मैं इतना surprise था कि यह चीज़े लोगों के सामने क्यों नहीं आई संगीत वहीं से आया है तो जो जो मैं बोल रहा हूं उसके लिए मैंने पहुत research किया एक एक line के लिए और लोगों के दिलों को चूँ रहा है तो I'm glad कि मेरी महनत सफल रही और मैंने सुना है कि आपका जो Instagram follower या Twitter का जो follower हो एक लाग से 5 लाग पहुंच गया जी 5 लाग पहुंच गया इस film के बार जी तो आप ही सोचे न मतलब लोगों ने पसंद क मैं जतनी पोस्ट होती है या वो जो appreciation देते हैं तो मैं कोशिश भी करता हूँ कि उनको reply करूँ क्योंकि उन्हीं का मैं रिनी हूँ कि ये फिल्म इस हिसाब से इतनी super duper hit हो गई है तो हां मतलब इस तरह का प्यार मिलना मुझे लगता कि ब्लैसिंग्स ही है और कुछ नहीं ह कितने फोन बजने शुरू है कितने प्रोड्यूसर्स ने आपको नौक करना शुरू किया ये बताइगे अभी तो मेरा फोन बंदी नहीं हो रहा है और ये इस प्यार के लाँ शायद हर एक्टर इंतिजार करता है कि रात को डेड़ेट दो दो बजे फिल्म कहतम होने के है वो मेरे काम को अप्रिशेट कर रहे है तो ये मुझे लगता है कि अब मेरे दिन बदल जाए क्योंकि इससे पहले मैं बहुत ही बड़े-बड़े डिरेक्टर से मिला वो मुझे एक स्टोडी के लिए बिलाते थे और कहते थे कि तुम्हारे लायक हमारे पास तीन-तीन-ती लेकिन हमें कुछ बॉक्स ओफिस नंबर चिए प्रोड्यूस को आपको सपोर्ट करने के लिए ताकि आप मतलब बॉक्स ओफिस भी बहुत इंपोर्टन तो शायद इसके बाद अब चीज़ हो जाए और हो ही है मुझे अभी ऑफर्स भी आया है कुछ लेकिन मैं पर्मोशन मेरे थे दो दिन पहले और बहुत बहुत तारीब कर रहे थे तो इतने महान डिरेक्टर से ये कॉम्प्लीमेंट मिलना मतलब मुझे गूजबम जा रहे हैं मतलब मैं मानता हूँ कि मैं बहुत खुश नसीब हूँ नशन आज जब आपीछे मुटर देखते हूं मैरेकॉम से ऐसी शुरुआ थी वो फिल्म इतनी अच्छी बनी थी और कोई भी जब हस्ती हम सामने देखते हैं मैरेकॉम के पीछे उनके पती थे तो वो किरदार आपने निभाय था और उसके बाद लोगों ने आपको काफी पसंद किया था लेकिन फिर क्या मतलब क्या हो गया कि आप हमको इतने बात क्यों दिख रहे हैं जैसे मैंने भी बताया कि डिरेक्टर्स चाहते थे पर उनको सपोर्ट उनको लगता था कि कुछ बॉक्स ओफिस में कुछ तो चाहिए दर्शन के पीछे लेकिन दर्शन ने तो काम किया है इंपक्त ओट्ट वेगरा में काफी आपने काम किया है वो स्ट्रीम कैसा लग रहा है अपको पैंडमिक के वक्त ओट्ट जो है वो एकदम से बूम आया ओटी का लोगों ने देखना शुरू किया बहुत सारा कॉंटेंट आया ऐसे में आपके लिए ओटी में क्या खास ना सिर्फ मेरे लिए मुझे लगता है हर एक्टर के लिए प्रिडूसर के लिए एक नय होराइजन खोल दिया है और मेरे मैंने तीनों को ही इतनी सरहना में लिए इतना प्यार मिला है अवरोद कह लीजिए फैमिली मैन कह लीजिए या आश्रम कह लीजिए तो अभी क्या है मुझे लगता है कि जो फिल्मे है वो T20 मैच है और जो वेब सीरीज है वो टेस्स मैच है तो उसमें आपको मुका मिलता है अपनी इनिंग खेलने के लिए अपने चारेक्टर को जमाने के लिए और जो भी ओडियन्स जो देख रही है वेब सीरीज उनको लगता है कि उसका पा शूट हो गई है उसको अभी बस पोस्ट प्रोड़क्शन चल रहा है तो बहुत जल्द इसको रिलीज करेंगे अश्रम श्री में भी आपका किरदार बहुत जादा बहुत इंपोर्टन है क्यूंकि वही एक ट्रैक है जो इन्वेस्टिगेट करता है पूरी सबहर से तो तो आपने का आश्रम का यह कहा तो आश्रम देखने के बाद मुझे मैं सच काऊं तो हर रोज एक या दो प्रोजेक्ट आते हैं मुझे अज़े अज़े को प्रोड़क्शन हाउसेस लीड पैरलल लीड वेब सीरीज के लिए पर मैं मुझे जब तक मैं एज अन एक्टर मैं फी तब तक उस कारेक्टर के लिए और वेब सीरीज या फिल्म के लिए मैं मतलब वो अच्छा नहीं रहेगा उसके लिए तो मैं कोशिश करता हूं कि मैं उनको बोल देता हूं कि सर मैं कम्फरटेबल नहीं हूं बट यह खुशी भी होती है कि उनको काम इतना पसंद आया कि व क्या होता हूं कोई भी इंसीडेंट आपकी थॉर्ख प्रसेस को चेंज कर देता आ है आपकी बोडी लैंग्विज को चेंज कर देता है इवन आपकी फैमिली के साथ भी जब आपकी रिलेशन्शिप होते हैं तो कोई भी चीज या एक इंसीडेंट उस वक्त के लिए तcimento को बिल्कुल चेंज कर देता है तो वही हमारी scenes में होता है, film में होता है जब आप act कर रहे होते हो तो मैं कोशिश करता हूँ जो जो character's scene के लावा जो पहले उसके साथ हुआ उसको जी लूँ ताकि जब मैं वो character play कर रहा हूँ उससे पहले character के साथ क्या हुआ उसकी जीवनी क्या है और हमें तो बच्पन से लिखना होता है एक character को गढ़ना होता है कि इसकी सोच ऐसी है तो उसका बच्पन कैसे बीता होगा इसकी upbringing कैसी रही होगी तो उन सब पे काम करना पड़ता है as an actor आपने नसीर साथ के साथ भी काम किया हूँ अभी भी कर रहा हूँ जी मौटली कम अपाट हूँ जी क्या बात है तो वो जनी वो दौर कैसा लगता है एक अलग ही है मत्तलब वो दुनिया भी अलग है बिल्कुल थीटर जब आप करते हैं तो थीटर जैसे मैंने बताया कि आपको हर रोज अपने आपको डेवलब करने का मौका मिलता है क्योंकि आप एकी परफॉर्मेंस कर रहे हो as an actor तो जब आप स्टेज पर जाते हैं तो मैं कोशिश करता हूँ कि आज कुछ नई थौट लेकर जाऊँ ताकि और वो हर रोज आपको सर्प्राइज करता है और ओडियंस को भी सर्प्राइज करता है तो आप अपनी कैरेक्टर को बड़े अच्छे से निखार सकते हो मैं थीटर बहुत टाइम से कर रहा हूँ तो हमेशा मुझे सिखाया गया था हाव तो एक्ट लेकि नसीर सर का थीटर मौटली जॉइन करने के बाद मैंने सीका हाव तो नौट तो एक्ट और हाव तो बिकम अ करेक्टर यह यह होता है अक्टिंग मतलब और यह रह जाता है दर्शन यू आज आये कल चले गया ऐसा नहीं है यह बग्त जो है अपने हिसाब से ही आता है और बग्त शुरू हुआ है थांक यू सो मच थांक यू सो माच यू सच में मतलब इस तरह के किरदार कम मिलते हैं और मुझे लगता है कि आप यू में बड़ी गुड नेगेटिव करेक्टर अलसो जी वो आपके अंदर है एक बर मैंने विवेक अबरो ऐसे बात करी ती कि गुड लुकिंग जो विलन होता है वो जादा इंप्रेसिव होता है हाँ यह मैं शुकर गुजार हूं लोगों का कि वो मुझे पॉजिटिव में पसंद कर रहे हैं जहां मैरी कौम में पसंद कर रहे हैं वहां एनेस्टेंड में खुखार एक पती के रूम में भी, एक पुलिस वाले के रूम में भी, नेगरिटिव रोल में भी, मतलब हर तरह के किरदार को अप्रोच अब पसंद कर रहे हैं, तो ये अक्टर के लिए विन-विन सिच्वेशन है और मैं कृतग्य हूं लोगों का इसके लिए, जी, तैंक यू, थैंक